Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
तो केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजना के लाभार्थी हर तीसरे घर में हैं, दूसरा राज्य सरकार की योजनाओं के भी लाभार्थी हैं। और सबसे बड़ी बात है कि बूथ अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष ने पिछले पाँच साल में परिश्रम की पराकाष्ठा की है, उसके पसीना जो निकल रहा है उससे कमल खिलेगा। और उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, जिसको सबको सब लोग महसूस कर रहे हैं। ऐसा नहीं होता है कि हम कहें तो सड़क चलते हुए, सड़क बनाता हुआ मजदूर, पढ़ता हुआ छात्र, पढ़ाता हुआ अध्यापक, हाथ में मोबाइल ये लिए हुए, माइक लिए हुए पत्रकार, जब महसूस करे कि व्यवस्था परिवर्तन हुई है तब व्यवस्था परिवर्तन होती है। राजनीतिक लोगों के कहने से कुछ नहीं होता। तो
राम मंदिर को लेकर बड़ी चर्चा है, विपक्ष कह रहा है कि महंगाई, बेरोजगारी के मुद्दे पे चुनाव होगा, bjp लगातार राम मंदिर का जो पिच है उस पे खेलते हुए दिख रही है। तो आपको लगता है कि आगरा में भी वो फैक्टर काम कर रहा है? क्योंकि मैं ये सवाल इसलिए भी पूछ रहा हूं क्योंकि ये जो सीट है जहां बैठे हैं, दलित बैस्टियन भी है ये।
जी निश्चित तौर से देखिए, खाली राम मंदिर के इशू पर नहीं है, लेकिन 500 साल की प्रतीक्षा के बाद बना है।
आगरा वही लोकसभा सीट है जहां से SP सिंह बघेल यानी कि एमओएस हेल्थ आते हैं, लोकसभा सांसद हैं और इस बार फिर से bjp ने उन्हीं उन्हीं पर भरोसा जताया है। और बघेल जी से हम समझेंगे आखिरकार bjp ब्रज रीजन में कितना कॉन्फिडेंट है। ब्रेकफास्ट पे बातचीत होगी, हालांकि इनका नवरात्र चल रहा है, नौ दिनों का व्रत है। आ, सर बातचीत शुरू करते हैं हम लोग और आ, मैं यही समझूंगा कि आप दिन का पहला आपने निवाला लिया नहीं है, पूजा के बाद आप ये मैं देख रहा हूं चुनावी कार्यक्रम और तैयारियों में लग गए हैं, कॉन्फिडेंट हैं चुनाव को लेके?
सौ परसेंट से ऊपर अगर कुछ होता तो उतना जनता पूरी तरह कॉन्फिडेंट है। और जब जनता होती है तो हमारे वर्कर, हमारा संगठन होता है, और जब संगठन मुतमईन हो जाता है तो प्रत्याशी भी हो जाता है। प्रत्याशी अपनी तरफ से कोई दावा नहीं कर सकता है, वो नब्ज देखता है। और इस समय पूरी आगरा लोकसभा की जनता, लगभग एक तरफा चुनाव है और शर्तें, मैं सट्टा तो नहीं कहूँगा, शर्तें लग रही हैं चार लाख ऊपर, साढ़े चार लाख से या पाँच लाख से, इस प्रकार की शर्तें लग रही हैं। क्योंकि सपा बसपा के जो प्रत्याशी हैं उन्हें पूरी आगरा लोकसभा में कोई जानता नहीं है, राजनीतिक करियर नहीं है। एक भी दिन मेरे राजनीतिक जीवन में मैंने उन्हें कभी डीएमएसपी, डीआईजी, कमिश्नर या सीडी ऑफिस में पब्लिक का काम करते हुए देखा है। तो तो प्रत्याशी मिल ही नहीं रहे थे किसी भी प्रकार से प्रत्याशी उन्होंने।
बघेल सर, कहीं ऐसा तो नहीं है कि जैसे आगरा के बारे में पढ़ रहा था, बात कर रहा था लोगों से, तो कह रहे थे कि ये bjp के लिए बैस्टियन तो है, लेकिन इसलिए भी है क्योंकि जो विपक्ष है, चाहे बसपा सपा का गठबंधन हो या अब इंडिया अलायंस है, कैंडिडेट्स आउटसाइडर होते हैं, पैरासूट अपोजिशन कैंडिडेट मिलता है, इसलिए आपको एक इजी बैटल मिल रहा है आगरा में।
इसके कई कारण हैं। एक तो केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजना के लाभार्थी हर तीसरे घर में हैं, दूसरा राज्य सरकार की योजनाओं के भी लाभार्थी हैं, और सबसे बड़ी बात है कि बूथ अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष ने पिछले पाँच साल में परिश्रम की पराकाष्ठा की है, उसके पसीना जो निकल रहा है उससे कमल खिलेगा। और उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, जिसको सबको सब लोग महसूस कर रहे हैं। ऐसा नहीं होता है कि हम कहें तो सड़क चलते हुए, सड़क बनाता हुआ मजदूर, पढ़ता हुआ छात्र, पढ़ाता हुआ अध्यापक, हाथ में मोबाइल ये लिए हुए, माइक लिए हुए पत्रकार, जब महसूस करे कि व्यवस्था परिवर्तन हुई है तब व्यवस्था परिवर्तन होती है। राजनीतिक लोगों के कहने से कुछ नहीं होता। तो लोग महसूस कर रहे हैं कि पूरी तरह यहाँ प्लॉट सुरक्षित हैं, मकान सुरक्षित है, अपहरण नहीं होता है, और उसके अलावा गुंडागर्दी नहीं है, बहू बेटी एकदम सुरक्षित हैं, लड़की कहीं भी रात में जाए तो सुरक्षित है, वरना बहुत ज़्यादा क्राइम होता था।
तो ये आ, मोदी प्लस योगी वाला फैक्टर है जो आपको विधानसभा में भी हेल्प करता है और लोकसभा में भी काम कर रहा है, ये दावा कर रहे हैं आप।
निश्चित तौर से मोदी जी को जो चौदह में प्रधानमंत्री बनाया था, जब प्रत्याशी घोषित हुए थे, तो गुजरात मॉडल बहुत फेमस था। तो देश के लोगों ने सोचा कि गुजरात मॉडल अगर देश का मॉडल हो जाएगा तो सबको लाभ होगा, तो बने। और चौदह में जो घोषणा की वो उन्नीस तक पूरे किए, और उन्नीस में जो कहा है वो चौबीस तक किए हैं। चौबीस वाला संकल्प पत्र बहुत शानदार है, जिसमें लगभग समाज के हर वर्ग को छुआ है। तो मोदी जी इस समय वैश्विक नेता हैं, जब विश्व के सबसे लोकप्रिय हैं, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भाजपा है और उसके सर्वमान्य नेता मोदी जी हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि बच पाँच साल के बच्चे को यदि मोदी जी की फ़ोटो दिखा दी जाए या आवाज़ सुनवा दी जाए तो वो, वो पहचान लेता है।
एक बड़ा ब्रांड फैक्टर आपके साथ काम कर रहा है। मैं देख रहा हूँ पूरे ब्रेकफास्ट टेबल पे साथ में आपके विधायक हैं एतमादपुर के, वो भी वेट कर रहे हैं कि आप सभाओं में जाएंगे। मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, लेकिन ये एक चीज मैं समझना चाह रहा था कि आगरा में बहुत ब्यूटिफिकेशन, सफाई सालों के बाद अब वो दिखने लगा है, जो काम हुआ है, मेट्रो का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। लेकिन जब लोगों से हम बात करते हैं तो वो इन कामों को तो गिना रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं ट्रैफिक कंजेशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है। स्टेट इलेक्शन में भी मैं जब आया था तब ये बहुत बड़ा मुद्दा था, आज भी लोगों के बीच में चर्चा है। तो इसका रिजोल्यूशन कैसे करेंगे बघेल जी?
जो एमजी रोड है, जिस पे ही सबसे ज़्यादा जो जीवन रेखा है हमारे आगरा की लाइफलाइन है, आगरा का हर व्यक्ति एक बार एमजी रोड पर ज़रूर आता है। तो मेट्रो बनने के बाद निश्चित तौर से है कि ट्रैफिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाएगा तो कमी आएगी जाम लगने में।
डीकंजेशन का आपकी उम्मीद कर
जी, दूसरा देखिए, स्मार्ट सिटी हुई है, मेट्रो हुई है, हवाई अड्डे के लिए सारी पूरी ज़मीन एक्वायर हो गई है, मुआवजा दे दिया गया, एक भी लिटिगेशन कोर्ट में नहीं है, ज़मीन बहुत विवाद होता है। इसके अलावा एनओसी एनवायरनमेंट की मिल गई है। यहाँ नब्बे साल पुराना हवाई अड्डा था, मैं किसी की आलोचना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन केवल एक फ्लाइट थी दिल्ली आगरा खजुराहो कभी कभी। आज आगरा लखनऊ, आगरा जयपुर, आगरा मुंबई, आगरा अहमदाबाद, आगरा भोपाल, आगरा बेंगलुरु, ये पाँच साल में एकदम हुई है। इसमें कोई दो राय नहीं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने जो ज़मीन एक्वायर की है और दिल्ली ने जो पैसा दिया है, हमारा सिविल बन जाएगा तो एयरफोर्स से हमारा कोई संबंध यात्रियों का नहीं रहेगा। तो मुझे लगता है कि साल छः महीने में आगरा चार्टर्ड प्लेन भी उतरा करेंगे और देश के हर बड़े शहर से जुड़ जाएगा, क्योंकि ताजमहल ताज ताजमहल लोग देखने आते हैं।
ये बड़ा एस्पिरेशनल ड्रीम है आपका ये। जी। एक और सवाल सर, यूपी में, देश में भी और यूपी में खास तौर पे राम मंदिर को लेकर बड़ी चर्चा है। विपक्ष कह रहा है कि महंगाई, बेरोजगारी के मुद्दे पे चुनाव होगा। bjp लगातार राम मंदिर का जो पिच है उस पे खेलते हुए दिख रही है। तो आपको लगता है कि आगरा में भी वो फैक्टर काम कर रहा है? क्योंकि मैं ये सवाल इसलिए भी पूछ रहा हूं क्योंकि ये जो सीट है जहां बैठे हैं, दलित बैस्टियन भी है ये।
जी, निश्चित तौर से देखिए, खाली राम मंदिर के इशू पर नहीं है, लेकिन 500 साल की प्रतीक्षा के बाद बना है। अब कई लोग कहते हैं माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, न्यास बना रहा है, लेकिन इकतीस हजार करोड़ रुपए अयोध्या जी में लगाए गए हैं। तो एयरपोर्ट सरकार ने बनाया है, रेलवे स्टेशन वर्ल्ड क्लास का हो रहा है, सरयू जी के किनारे बहुत सुंदर हो गए हैं और दुनिया भर के होटल्स आ रहे हैं, पर्यटन का स्थल है, धार्मिक एक पूरा कॉरिडोर बन रहा है। लेकिन हम पाँच किलो गेहूं चावल पर भी चुनाव लड़ रहे हैं, शौचालय दिए हैं चार करोड़, उस पर भी चुनाव लड़ रहे हैं, पाँच करोड़ प्रधानमंत्री शहरी और ग्रामीण आवास दिए हैं उस पर भी, और गेम चेंजर है आयुष्मान कार्ड, पैंतीस करोड़ लोगों के बने हैं, सात करोड़ लोग इलाज करा चुके हैं भर्ती होकर के, और अस्सी हजार करोड़ रुपए हमारा विभाग निर्गत कर चुका है और लिस्टेड हैं उनतीस हजार अस्पताल, जिसमें चौदह हजार प्राइवेट भी हैं, और कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी और कच्छ से लेकर कामरूप तक यदि इस देश के किसी के भी खतौनी में इस मेज के बराबर जिस पर हम नाश्ता कर रहे हैं इतना भी अगर ज़मीन है तो फसल इसमें होगी दो सौ रुपये की, लेकिन किसान सम्मान निधि के दो दो हज़ार की तीन किस्तों के रूप में सोलह किस्त माने बत्तीस हज़ार रुपये आ चुका है। बहुआयामी गरीबी से पच्चीस करोड़ लोग ऊपर इसलिए आए हैं।
पूरा आपने एक रोड मैप गिना दिया मुझे। मैं एक चीज मैं जरूर मैं कहूंगा कि आप जब दिल्ली में भी निर्माण भवन में भी जब बोलते हैं तो अब यू आर वेरी पैशनेट, आप बहुत पैशनेट हैं आयुष्मान के स्कीम्स को लेके।
आ, लेकिन उसी मैनिफेस्टो पे हम बात कर रहे हैं जिसका जिक्र आपने किया था। आ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही कि रोज, रोजगार के जो आयाम हैं वो खुलेंगे जब टूरिज्म को हम डेवलप करेंगे। आगरा वो शहर है जो टूरिज्म के लिए जाना जाता है इंटरनेशनली, फिर भी यहाँ के युवाओं में बेरोजगारी को लेके एक बहुत बड़ा इशू है, ये आप, आप भी रियलाइज करते होंगे। उसको लेके क्या एक रोड मैप है, क्योंकि ये नाराजगी तो ग्राउंड पे दिखती है।
अगर सरकारी नौकरियां तो मिल ही रही हैं, लेकिन पर्यटन भी अपने आप में बहुत सारा रोजगार दे रहा है, एग्रीकल्चर भी दे रहा है, एमएसएमई भी दे रही है। स्वनिधि योजना में जो करोड़ों लोगों को अंडे वाले, केले वाले, ठेले वाले, पास्ता वाले, पिज़्ज़ा वाले, बर्गर वाले, चाउमीन वाले, मोमोज वाले, रेवड़ी वाले, गजक वाले, मूंगफली वाले, सब्जी वाले, साइकिल के पंचर वाले, ये सारे लोग उन्हें मुद्रा योजना में और स्वनिधि में तो करोड़ों लोगों को इसमें रोजगार मिला है और स्वरोजगार। ये, ये श्रमजीवी लोग हैं जो अपने श्रम से जिंदा हैं, लेकिन सरकार ने उनकी सहायता की। विश्व का कोई भी व्यक्ति यदि पर्यटन के दृष्टिकोण से भारत आता है तो ताजमहल मद्देनजर रख करके आता है।
लेकिन कैसे एड्रेस कैसे होगा बेरोजगारी वाला जो मसला है जिसको लेके चिंता है युवाओं को?
देखिए, एक लेकिन मैं रोजगारों एक, एक केवल एक अक्सर लोग अग्निवीर की बात करते हैं, पूरा देश फौज में नहीं जाना चाहता है, लेकिन वहाँ से भी जो लोग आएंगे उनको एक्स फौजी का सर्टिफिकेट मिलेगा और बहुत कम उम्र में वो चाहें तो उसका उपयोग करके सिविल भी निकाल सकते हैं। लेकिन मेरी दृष्टि से अगर आज़ादी के बाद प्रमुख चार पांच काम हैं आज़ादी के बाद सभी सरकारों के, तो मैं उसमें नंबर एक पर दूंगा सरकारी नौकरियों के सभी नॉन गजेटेड पदों में साक्षात्कार का समाप्त करना। पता नहीं इस बात पर लोग चर्चा क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग आ, और गजेटेड जैसे कलेक्टर एक होता है, पटवारी हजारों होते हैं, एसपी एक होता है, सिपाही हजारों होते हैं, तो सभी अराजपत्रित नौकरियों में केंद्र सरकार की और भाजपा शासित राज्यों में इंक्लूडिंग यूपी में ग्रुप ए में केवल इंटरव्यू होंगे, बी के गजेटेड के होंगे और बी के नॉन गजेटेड और सी और डी में होंगे ही नहीं। ऐसे यहाँ काखा का यूपी में का में इंटरव्यू नहीं, इंटरव्यू बड़ी बात थी क्योंकि इंटरव्यू सपा बसपा की सरकार में लेने के लिए नहीं होते थे, लोग कोर्ट में न जाएं इसलिए इंटरव्यू होते थे, निकालने के लिए होते थे। मैं उदाहरण देता हूँ, बच्चे बहुत खुश होते हैं कि लेना है तो आगरा की स्पेलिंग बता दो, नहीं लेना तो चेकोस्लोवाकिया की बताओ। चेकोस्लोवाकिया की बता के भी नहीं लगती थी क्योंकि एक सूचियाँ यहाँ पर यूपी में आया करती थी जो सचिवालय से आती थी और चेयरमैन को। तो आज जो दस लाख नौकरियां, जैसे सात जगह मैं गया हूँ, सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार लोगों को हर तीसरे महीने जो दे रहे थे, तो बिना सिफारिश के, बिना एक भी पैसे के लोग नौकरी पा रहे हैं।
करप्शन फ्री प्रोसेस और उसको इलाज करने की बात आप कर रहे हैं। अग्निवीर का मुद्दा आपने खुद ही एड्रेस कर दिया है, वो एक सेंटिमेंट है लोगों के बीच। लेकिन आ, सर, ये तमाम जो इश्यूज हैं उस तरफ सामने से इंडिया अलायंस से पलटवार हो रहा है, पीडीए की बात अखिलेश यादव कर रहे हैं, विपक्ष के नेताओं को आप जेल में डाल रहे हैं, चुनाव फेयर नहीं हो रहा है, इस तरह के आरोप विपक्ष लगातार लगा रही है। और आपके सीट पे क्या माना जाए इंडिया अलायंस प्रोमिनेंट अपोनेंट है या फिर बसपा?
नहीं, यहाँ कुछ है ही नहीं है, यहाँ कुछ चुनाव इसलिए नहीं है बिल्कुल। उसका कारण है कि हम जब पार्षद का टिकट किसी को देते हैं तो उसको भी उस वार्ड के लोग जानते हैं। वो कम से कम मम्मा राम राम, चाची राम राम, विधवा पेंशन, विकलांग पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन, शादी ब्याह, भागवत कथा, मरने गिरने में जाता है, तब जाके पार्षद चुना जाता है। और बहुत लोग मांगते हैं, फिर हम लोग देखते हैं कि भाई इसका क्या असर है, इसने क्या, अब वो विकास तो नहीं कर पाता है, प्रत्याशी होता है, लेकिन वो दुख सुख में रहता है। लोकसभा के प्रत्याशी इस स्तर पर आएंगे, इतना कभी सोचा भी नहीं था कि जिनको, जिनका एक मिनट के लिए भी आगरा की जनता के लिए अथवा मतदाताओं के लिए किसी भी प्रकार का योगदान है। अब ये इसलिए है कि दीवार पर लिखा हुआ है चार लाख से, साढ़े चार लाख से या पाँच लाख से सपा बसपा को हारना है, इसलिए अब वो लोग लड़ सकते हैं जिनको ये कह के कि चलो आ, कुछ पैसे चुनाव आयोग की सीमा में खर्च करके, अभी हमें पड़ोसी हमें नहीं जानता है और भाजपा के मंडल अध्यक्ष को सब जानते हैं, तो एक चुनाव लड़ लिया जाए, इसलिए चुनाव लड़ रहे हैं, बाकी गंभीरता से कोई नहीं लड़ रहा है।
आपके लिए थोड़ा अगर हम अर्थमेटिक को देखें, यहाँ ढाई लाख से ऊपर दलित कम्युनिटी का वोट बैंक है, ढाई लाख से ऊपर मुस्लिम कम्युनिटी का वोट बैंक है, तो वो तो अगर बसपा का हम माने यहाँ पकड़ है यहाँ, तो नेचुरल वोट बैंक उनका बनता है, तो वैसी स्थिति में आपके लिए कहीं तो कुछ चैलेंज खड़ा हो सकता है। हालांकि फिर नंबर्स हैं पिछले चुनाव के जिसमें आप दो लाख वोटों से जीते हैं।
यस, देखिए मुझे भी ऐसा लगता है जैसे आगरा कहा जाता है जाटो, दलित नहीं जाटो लोगों की राजधानी और मुस्लिम की राजधानी, उसमें देहात में दो विधानसभाएं हैं जिसमें यादव बहुत साइजेबल है। पिछला चुनाव जरूर पूरे यूपी के लिए थोड़ा सा खतरा था, जिसमें मुलायम समाजवादी पार्टी का जो दो, एक धर्म और एक जात का वोट बैंक है और बहन जी का, और चौथी जात को टिकट हो जाए तो चार लोग इकट्ठे हो रहे थे। इसके बावजूद आप ये देख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसको दो तीन बार दिखाइएगा कि ऐसी डाइनिंग टेबल पर चर्चा करते हुए सैफई के लोगों ने uttar pradesh की अस्सी सीटों में पाँच सीटों को पिक एंड चूज किया। जैसे अभी इतना नाश्ता रखा, मैं मनपसंद केला खाऊंगा, ओके, ऐसी एक साहब ने आजमगढ़ ली, उनका नाम था अखिलेश यादव, स्वर्गीय मुलायम सिंह जी ने मैनपुरी, डिम्पल यादव ने कन्नौज, धर्मेंद्र यादव ने बदायूं और अक्षय यादव ने फिरोजाबाद। अब ये top five of the Samajwadi Party seats among the UP, मैं अमंग द इंडिया भी कह लूँ, ये राष्ट्रीय पार्टी इनकी एक आध बाहर होती तो वहाँ भी जा सकते थे। अब बीएसपी से गठबंधन और बहन जी में वोट ट्रांसफर करने की क्षमता, और इन पांचों जगह बहन जी गई, और इसके अलावा जो है उन पांच में से कितनी बड़ी बात है कि डिम्पल यादव कन्नौज से हारी, अक्षय यादव फिरोजाबाद से हारे हुए हैं और धर्मेंद्र यादव को तो बदायूं से और उसी कार्यकाल में आजमगढ़ से भी हारना पड़ा। आजमगढ़ वो जीते थे तो हमने बाई इलेक्शन में ले ली है और रामपुर को भी बाई इलेक्शन में ले ली। तो आप सेमीफाइनल सबसे कठिन था, फाइनल कठिन नहीं है। uttar pradesh के संदर्भ में कहना चाहूँगा कि यही सपा बसपा गठबंधन ने उन्नीस सौ तिरानवे में सरकार बना ली थी। दूसरी बात है, बहन जी पे वोट जुड़ा था दो जून उन्नीस सौ को जब मुख्यमंत्री की शपथ ली, ये गठबंधन था तिरानवे में, तब का दलित कांग्रेस में बहुत ज़्यादा था। मुलायम सिंह यादव जी भी यादवों के जो बड़े नेता हुए हैं वो दूसरी दूसरी बार सीएम बन के हुए, वरना इटावा एटा फिरोजाबाद मैनपुरी तक सीमित था। जब वो तिरानवे में जीते हैं, इसका मतलब पूरा वोट नहीं था, तब जाके आजमगढ़, देवरिया, बलिया, बस्ती उनके कब्जे में आया, वरना राम नरेश यादव, चंद्रजीत यादव लोग भी वहाँ बहुत महत्वपूर्ण हुआ करते थे। तो अब इस बात पे तो आपको ध्यान देना ही होगा कि पिछली बार गठबंधन हुआ, आधी आधी लगभग सीटें ली और गठबंधन में वो दस सीटें उनकी आई, लेकिन इनके पाँच में से तीन हारे हैं। और जब गठबंधन टूटा है तो अब बहन जी का एक विधायक है, वो विधायक भी अपनी दम पर हैं। अब बहन जी उनके साथ नहीं है, तो जो एमएलए पे अकेले वो लड़के एक सीट है, मुझे लगता है लोकसभा में उनकी एक भी सीट नहीं आएगी। और समाजवादी पार्टी जब तीन हार चुकी है और अब प्राप्त मतों में से 2019 के प्राप्त मतों में से मैनपुरी में से सवा लाख निकाल लो, डेढ़ लाख फिरोजाबाद में निकाल देना और बदायूं में भी डेढ़ लाख निकाल देना।
बीएसपी को साइन
और ऐसा नहीं होता है, जब बीएसपी अकेले लड़ती है तो मान लो एक लाख, जब सपा का गठबंधन हुआ तो वो एक लाख सवा लाख में कन्वर्ट हो जाता है, मनोबल भी बढ़ता है और संरक्षण भी मिलता है। तो कोई चुनाव नहीं है,
आप बीएसपी को राइट ऑफ कर रहे हैं, अखिलेश यादव के लिए क्या कहेंगे? वो फॉर्मेडेबल आपके कंपोनेंट हैं, कंपटीटर हैं कि नहीं?
हर सीट पर अलग अलग लोगों का है। जैसे मैनपुरी में वो अच्छा लड़ेंगे, अच्छा लड़ेंगे, मैं नहीं कह रहा हूँ जीत रहे हैं, कुछ जगह चुनाव होता हुआ सा थोड़ा दिखाई पड़ेगा, वरना मोदी जी और योगी जी की योजनाओं से एक तरफा चुनाव हो रहा है।
सपा को कितनी सीटें दे रहे हैं आप?
मैं तो एक भी नहीं दे, दे पा रहा हूँ।
जीरो।
हाँ, मैं एक भी नहीं दे पा रहा हूँ, बीएसपी को एक भी नहीं दे रहा हूँ। लेकिन मैं एक बात कहूँगा कि एक दो सीटों पर चुनाव होगा, बाकी जगह वाकूवर है।
वो कौन सी सीटें हैं?
नहीं, मैं वहाँ के प्रत्याशी का मनोबल टूट जाएगा, ठीक है ना। लेकिन मैं भी जानता हूँ, वहाँ भी जानता, जहाँ इनके घर के लोग जब चूज करके लड़ते हैं, बेगर्स कांट बी चूजर्स, वो they are not beggar in their family in their party.
आ, तो
वो तो अपना घर में थोड़ी सी लड़ाई होती होगी, भाई तुमने आजमगढ़ चुन ली, यार मैं आजमगढ़ जाना चाह रहा था, तुम बदायूं ले लेते हो, हो सकता मैं बदायूं। अब सोच लो शिवपाल यादव ने बदायूं से सरेंडर कर दिया है। ऐसा नहीं है कि उनके बेटे को अब वो लाए हैं तो ये पहले दिन उनको लाना चाहिए था। जब अखिलेश यादव ने शिवपाल यादव जी की बदायूं में टिकट की तो उनने कहना चाहिए था भाई मैं नहीं लड़ूंगा, मुझे तो आप एक सीट दे रहे हैं ना, तो आप मेरे बेटे को दो। जब उनको गए एक दो बार, उनको लगने लगा कि वो हार रहे हैं वहाँ पर, तो बड़ा नेता हारने से बचता है, तो वो कहते हैं लड़का है नया आया था इसलिए हार गया। ये इस बात का प्रतीक है। और अखिलेश यादव अभी तय नहीं कर पा रहे हैं कि वो कन्नौज लड़ें अथवा न लड़ें, ये बड़ी बात है।
बीजेपी का खौफ है, आप बताएं।
बीजेपी का निश्चित तौर से कार्यकर्ता बहुत उत्साहित है और सबसे बड़ी बात यह है कि राष्ट्रीय मुद्दों पर भी चुनाव हो रहा है। राम मंदिर 22 तारीख का दृश्य देखा था इस देश में क्या था, या तो जब राम आए होंगे तो अयोध्या उस समय ये दृश्य रहा होगा, अथवा राम मन, राम विराजमान हुए, प्राण प्रतिष्ठा हुई, वो दृश्य था। और हो भी क्यों ना, हमारे रोम रोम में बसने वाले राम हैं।
ठीक है, तो राम के चुनाव है और SP singh baghel कह रहे हैं बसपा तो जीरो पे है और अखिलेश यादव की पार्टी को भी इंडिया ब्लॉक को जीरो दे रहे हैं। दावा कुल मिला के यह है कि bjp 80 की 80 सीटों पर चुनाव में जीत हासिल करेगी uttar pradesh में, लेकिन फैसला जनता करेगी। 4 जून को इसका जवाब मिलेगा। आगरा में कैंपेन SP singh baghel का जारी है। हम आगे इसी कवरेज में और भी प्रत्याशियों से मिलेंगे आगरा के और आपको ग्राउंड की रियलिटी बताएंगे।